Hello everyone, welcome to Muft Study. ये हमारा क्लास एट की श्रीजन आईसीएसई बायो की बुक से लास्ट वीडियो है। हम सारे chapters along with the solution of test yourself upload कर चुके हैं। इसमें हम Chapter 9 Food Production के जितने भी एक्सरसाइजेज हैं, क्वेश्चन आंसर्स हैं, उसको डिस्कस कर लेंगे। स्टार्ट करते हैं फिलअप से। फिल इन द ब्लैंक्स। तो सबसे पहला है कि मशरूम्स कौन सी फंजाई होती हैं। तो आपको पता है कि जो मशरूम्स हैं वो एडिबल फंजाई हैं जिनको हम खा सकते हैं। The poultry, the poultry birds which are reared for the meat, वो बर्ड्स जिनकी रेयरिंग पोल्ट्री में होती है मीट के लिए, उनके गोश्त के लिए, राइट, एग्स के लिए नहीं, एग्स ले करने वाली अलग होती हैं। तो जो जो मीट के पर्पज़ से होती है उनको ब्रॉ-, ब्रॉयलर्स कहते हैं, right. Then high yielding variety of crops are developed by, तो आपको पता है high yielding variety green revolution जो हुआ था, अ, उसके थ्रू डेवलप्ड हुई है। थ्री पैटर्न ऑफ क्रॉप, तो ये भी हमने चैप्टर में डिस्कस किया था, क्रॉप रोटेशन, जिसमें हम एक ही ज़मीन पे अलग-अलग क्रॉप को लगाते हैं ताकि जो सॉइल की फर्टिलिटी है वो मेंटेन रहे। इसी तरह से mix cropping and intercropping. ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन था, अ, प्रॉपर नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे, अ, इन समर भी हो सकता है, in summer fruit trees are grown for commercial purpose, या फिर ऑर्चर्ड भी हो सकता है। अगर आपके स्कूल में टीचर ने समर कराया है तो वो भी सही होगा। मैंने एन यहाँ पे ऐड कर दिया है अपने तरफ से और इसमें ऑर्चर्ड लिख दिया है, राइट। तो यू कैन राइट बोथ, ठीक है। फिर है give one word for the following. तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो बेयर, वाइन और अल्कोहल में यूज़ किए जाते हैं तो वो है आपका fungi, fungus, yeast, yeast, okay. तो बैक्टीरिया जो दही बनाने के काम आता है वो है आपका लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। फिर जो शुगर अल्कोहल में कन्वर्ट होती है यीस्ट के वजह से, उस प्रोसेस को कहते हैं फर्मेंटेशन। इसी तरह से, अ, फोर्थ है हमारा जो एनिमल्स, जो कैटल्स, अ, लोड उठाने के, ट्रांसपोर्ट के या खेतों की जुताई करने के लिए काम आते हैं, उनको ड्रॉट्स एनिमल्स कहा जाता है। इसी तरह से रेयरिंग और ब्रीडिंग जो फिशेस की होती है उसको हम पिस्सीकल्चर कहते हैं। अगर आपने चैप्टर बहुत अच्छे से समझा है तो आपको एक्सरसाइजेज में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। डिफाइन दीज टर्म में आ जाते हैं। तो एग्जॉटिक ब्रीड्स बच्चों वो होती हैं जो हमारी कंट्री की ना हो, जो बाहर से आई हैं, ठीक है, किसी अदर कंट्री से, उनको एग्जॉटिक ब्रीड्स कहते हैं। तो आप उसमें लिख सकते हो जो बाहर की कंट्री से आए हों या वो हमारी कंट्री से ना बिलोंग करके बाहर से इंपोर्ट करी गई हों, बाहर से आई हों। एग्जाम्पल में आपकी बुक में कई सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। मैंने यहाँ पे काऊ का एग्जाम्पल दिया है, जर्सी, जो कि यूएसए की ब्रीड है।
इसी तरह से पोल्ट्री क्या होती है? पोल्ट्री बच्चों वो बर्ड्स हैं, जैसे मुर्गे हैं, बतखें हैं, गूज हैं, जिनको अंडे और मीट के लिए मतलब उनकी रेयरिंग करी जाती है, उनको पाला जाता है, उन ताकि हमें उनसे एग्स और मीट मिल सके। तो ऐसे बर्ड्स को पोल्ट्री कहा जाता है, ठीक है। Then hybridisation की बात करें तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें दो ऑर्गेनिजम्स हैं मानो, ठीक है, दो डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के हमारे पास मानो प्लांट हैं, ठीक है। तो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में ही हम इसको करते हैं। मानो मैं आपको प्लांट का एग्जांपल देके बता रही हूँ, चलो एनिमल का एग्जांपल ले लेते हैं। टू डिफरेंट ऑर्गेनिज्म है, दो अलग अलग वैरायटीज़ हैं। अब हमें एक ऐसा वैरायटी चाहिए जिसमें उन दोनों की विशेषताएँ हों, क्वालिटीज़ हों, डिज़ायर कैरेक्टर्स जैसे हमें चाहिए। तो हम उन दोनों का जो क्या कहते हैं, गैमीट्स होते हैं, उनको लेकर के फ्यूज़ करके एक नई वैरायटी बनाते हैं। तो इसी प्रोसेस को कहा जाता है हाइब्रिडाइजेशन, जिसमें हमें डिज़ायर जैसे कैरेक्टर्स चाहिए हैं वैसी वैरायटी डेवलप हम कर सकें, ठीक है। मिल्च ब्रीड्स वो कैटल होती हैं जिनसे हमें दूध मिलता है। तो मिल्क यील्डिंग यहाँ पे डैश होगा, डैश मिस हो गया है, आप लोग लगा लेना। मिल्क यील्डिंग फीमेल्स कैटल जो है, फीमेल कैटल्स, कैटल्स नहीं होता कैटल, कैटल जो है वो हमारी आती है मिल्च, उनको मिल्च ब्रीड्स कहते हैं। ओके, एग्जाम्पल आप और भी एग्जाम्पल देख सकते हो अपनी बुक से। फिर ऑर्गेनिक फार्मिंग, ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या है? ऑर्गेनिक फार्मिंग एक तरीका है जिसमें हम क्रॉप्स को ग्रो करते हैं बिना केमिकल फर्टिलाइज़र्स का यूज़ करे हुए। हम ऑर्गेनिक मैन्योर या बायो फर्टिलाइज़र्स का यूज़ करते हैं, जो खाद है जो काउ डंग से बनी हुई है या जो वर्मी कंपोस्ट है या नॉर्मल कंपोस्ट है, वो सारी चीज़ों को जब हम यूज़ करते हैं, कोई भी केमिकल्स नहीं यूज़ करते हैं, तो ऐसी फार्मिंग को कहा जाता है ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है। उसके बाद है रोटेशन ऑफ क्रॉप्स। तो रोटेशन ऑफ क्रॉप का मतलब है कि एक ही लैंड पे, सेम पीस ऑफ लैंड पे डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप को ग्रो करना ताकि उनके जो मिनरल कंटेंट है सॉइल के वो रिस्टोर हो जाएं, ठीक है। अगर हम एक ही पे, एक ही ज़मीन पे एक ही क्रॉप ग्रो करते रहेंगे, ग्रो करते रहेंगे तो उसका कोई ऐसा मिनरल या न्यूट्रिएंट होगा जिसमें वो सॉइल क्या हो जाएगी, डेफिशिएंट हो जाएगी। तो इससे बचाने के लिए हम क्या करते हैं, अलग-अलग उस पर ग्रो करते हैं। ग्रीन रिवॉल्यूशन क्या है, तो आपको बहुत अच्छे से पता है ग्रीन रिवॉल्यूशन ये डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने की प्रैक्टिस से मेनली हुआ था, जिसमें जो इंडिया का एग्रीकल्चर था वो एक इंडस्ट्रियल सिस्टम में कन्वर्ट हो गया था जब मॉडर्न टेक्निक्स अप्लाई गई, और उसका रिज़ल्ट ये हुआ कि बहुत अच्छा मैसिव प्रोडक्शन, बहुत ज़्यादा हाई यील्डिंग वैरायटीज़ बनी और सारा जो एग्रीकल्चर का सिस्टम था वो बहुत अच्छा हो गया। उसके बाद बायो फर्टिलाइज़र्स पे आ जाते हैं, तो वो फर्टिलाइज़र्स जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बनाए जाते हैं उनको बायो फर्टिलाइजर्स फर्टिलाइज़र्स कहते हैं और ये प्लांट को हर तरह के न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं और कोई भी नुकसानात नहीं देते हैं। तो राइजोबियम है, एजिटोबैक्टर है, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिससे बायो फर्टिलाइज़र्स बनते हैं। ओके, आ जाते हैं ट्रू और फॉल्स पे। सबसे पहला है कि वाइट रिवॉल्यूशन इंडिया में डॉक्टर स्वामीनाथन ने स्टार्ट किया था। नो, डॉक्टर स्वामीनाथन ने ग्रीन रिवॉल्यूशन स्टार्ट किया था, वाइट रिवॉल्यूशन किया था डॉक्टर वी क्यूरियन ने, राइट। मुर्रा एक डेयरी ब्रीड है काउ की पंजाब से, यस ट्रू है। Crabs indigenous fresh water edible fish है, yes. Viral haemorrhage haemorrhage septicaemia एक वायरल पोल्ट्री डिजीज़ है। No, it's not a poultry disease, it is a, ये जो बीमारी है मछलियों में होती है, ठीक है। तो फिश है, वायरल फिश, ये कट कर दीजिएगा, ठीक है। Virus, viral fish disease. Excessive use of fertiliser enhance the nitrogen content. No, अगर हम एक्सेसिव यूज़ करते हैं फर्टिलाइज़र का तो उससे नाइट्रोजन का जो लेवल है वो सॉइल में बढ़ता नहीं है, बल्कि आ, आ, मतलब इन्हेंस बहुत ज़्यादा ओवर होके वो पानी में आने लगता है, तो उसको कहते हैं लीचिंग, तो वो नुकसानदेह है, वो अच्छा नहीं है। फिर उसके बाद हम आ जाते हैं खारिफ क्रॉप्स, तो उनको ज़्यादा पानी चाहिए होता है राबी के कंपैरिजन में, true. Fish oil vitamin A और डी में रिच होता है, ट्रू। मैच द कॉलम्स मैंने सामने सामने लिख दिए हैं, आप देख सकते हो। Organic farming, organic fertiliser, crop rotation एक बायोलॉजिकल मेथड है सॉइल फर्टिलिटी को रिस्टोर करने का। हॉर्टिकल्चर क्या है, जहाँ पे हम ऑर्नामेंटल प्लांट्स को ग्रो करते हैं। मैन्योर, कैटल के डंग मैन्योर की कैटेगरी में आते हैं। अपेरी आर्टिफिशियल बी हाइव को अपेरी कहते हैं। In circle the odd one out देखिएगा ध्यान से, तो इसमें यीस्ट जो है वो आपको ऑड वन आउट है, क्योंकि चीज़, कर्ड और विनेगर ये सारी चीज़ों को, हालांकि हम यूज़ को भी, यीस्ट को भी यूज़ करते हैं बेकिंग वगैरह के प्रोसेस में, but cheese, curd and vinegar आपके as a food items use किए जाते हैं and yeast is use to make food, right. तो आपका ये हो जाएगा ऑड वन आउट। फिर है आपका Jersey, Holstein, Murrah and Sahiwal, तो उसमें से मुर्रा क्योंकि वो एक बफेलो की स्पीशीज़ है और बाकी सारी काऊ हैं। इसी तरह से क्वीन, ड्रोन, कोकोन और वर्कर, तो आपको पता है कोकून तो सिल्क वॉर्म का हिस्सा है और ये सारी चीज़ें एपीकल्चर में आती हैं। क्वीन, ड्रोन और वर्कर ये मधुमक्खियाँ हैं डिफरेंट डिफरेंट तरह की। राइस, वीज, मेट, ग्राउंडनट की अगर बात करें तो इसमें से वीट जो है वो राबी क्रॉप है और बाकी के सारे खारिफ हैं। ओके, अब हम डिफरेंस बिटवीन पे आ जाते हैं। तो फार्म यार्ड मैन्योर क्या है? फार्म यार्ड मैन्योर फार्म का जितना भी वेस्ट होता है, ठीक है, कैटल डंग है, यूरिन है, स्ट्रॉ है, लीव्स हैं, तो जो फार्म का मैन्योर मतलब कूड़ा कचरा है उससे जो मैन्योर बन रहा है वो फार्म यार्ड मैन्योर है। वर्मी कंपोस्ट में हम सारे ऑर्गेनिक मैटर ले लेते हैं, किचन का कूड़ा, पेड़ों का कूड़ा, सारी चीज़ें आ जाती हैं ऑर्गेनिक वेस्ट में। और वर्मी कंपोस्ट में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है बच्चों कि इसमें अर्थवॉर्म को इंट्रोड्यूस कराया जाता है। अर्थवॉर्म क्या करते हैं, वो सारे कूड़ा को खाते हैं, जो भी कूड़ा है वेस्ट है उसको खाते हैं और जो वो एक्सक्रीट आउट करते हैं, ठीक है, वो वर्मी कंपोस्ट होता है। और यहाँ पे क्या होता है फार्म यार्ड मैन्योर में कि जब ये पत्तियाँ वत्तियाँ सब गल जाती हैं, कैटल डंग, यूरिन, बैक्टीरिया और माइक्रो ऑर्गेनिज्म से डिकम्पोज हो जाते हैं, तो वो फार्म यार्ड मैन्योर बन जाता है। बात करते हैं हॉर्टिकल्चर और कमर्शियल क्रॉप। तो हॉर्टिकल्चर्स वो पेड़ पौधे हैं जो हम गार्डन में ग्रो करते हैं ताकि चीज़ें खूबसूरत लगें या ऑर्नामेंटल पर्पस के लिए, सजावट के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए। कमर्शियल क्रॉप वो हैं जो ग्रो करे जाते हैं ताकि हम उनको फ़ौरन बेच के हमें उनसे पैसा मिल सके। तो ज़्यादा ख़ास डिफरेंस इसमें नहीं है। तो वेजिटेबल, फ्रूट्स, फ्लावर इधर भी आते हैं और वहाँ पे ख़ास चीज़ें जैसे मेडिसिनल प्लांट्स हैं, स्पाइसेस हैं, शुगर केन है, हर्ब्स हैं, ये सारी चीज़ें आपकी कमर्शियल में आ जाती हैं। फूड क्रॉप वो क्रॉप जो हम खाने के पर्पज़ से ग्रो कर रहे हैं और कैश क्रॉप वो होते हैं जो हम बेचने के लिए ग्रो करते हैं। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा ख़ास हम डिफरेंस नहीं है। कमर्शियली जो फूड के लिए भी ग्रो किया जाता है उसको भी बेचा जाता है, राइट। तो ये हो गया आपका food and cash crop. Aquaculture, pisciculture. देखो पिसी कल्चर क्या है, जिसमें फ़िश की फार्मिंग हो रही है, सारी चीज़ें आ जाती हैं, फ़िश को मैनेज करना, मरीन और फ्रेश वाटर दोनों तरह की कैटेगरीज आ जाएंगी। एक्वाकल्चर में सिर्फ और सिर्फ क्या आता है आपका, फ्रेश वाटर फिशेज आती हैं, ओके। तो this is also given in the book. आप देख सकते हो कि एक्वाकल्चर पिसी कल्चर का एक पार्ट है, राइट। और पिसी कल्चर दोनों इंक्लूड करता है, fish and marine both. Then exotic breed और इंडिजिनस। तो एग्जॉटिक मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, वो ब्रीड्स जो बाहर की कंट्री की हैं, यहाँ की नहीं है। इंडिया में अगर हैं तो वो बाहर से आई हुई हैं। इंडिजिनस वो हैं जो हमारे इंडिया की ही ब्रीड्स हैं। मिल्चिंग ब्रीड्स वो होती हैं जिससे हमें मिल्क मिलता है, और ड्रॉट्स ब्रीड्स वो होती हैं जितने भी मेल होते हैं वो ड्रॉट्स की कैटेगरी में आ जाते हैं, क्योंकि उनसे हमें मिल्क तो मिलता नहीं है, वो ट्रांसपोर्ट के काम आते हैं, खेतों में हल चलाने के काम आते हैं, तो वो सभी आ जाते हैं आपके ड्राउट्स बीच में। उसके बाद एक गिव रीज़न, यीस्ट से जैसे हम आटे में अगर यीस्ट मिलाते हैं तो वो उठ जाता है, डो जो है वो फूल जाता है। वो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यीस्ट क्या करती है, वो फीड करती है जो शुगर होती है आटे में, और उसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होती है। तो उसके वजह से क्या होता है, जो आटा होता है वो फ्लफ़ी हो जाता है, वो फूल जाता है। उसके बाद सेकंड है कि ग्रीन रिवॉल्यूशन ने इंडिया को सेल्फ सफिशिएंट बना दिया, क्योंकि जो वेरियस टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई उससे बहुत मैसिव प्रोडक्शन हुआ फूड ग्रेन का। तो इतना कर लिया कि हमें कहीं से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इंडिया का जो एग्रीकल्चर सिस्टम था वो सेल्फ सफिशिएंट हो गया, ओके।
फिर मैन्योर जो है वो केमिकल फर्टिलाइज़र से ज़्यादा अच्छा है क्योंकि मैन्योर में हम सारी ऑर्गेनिक चीज़ें यूज़ करते हैं और ये सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करता है और सॉइल को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है। उसके बाद मल्टीपल चॉइस देख लेते हैं। तो नाइट्रोजन की जो डेफिशिएंसी है सॉइल में वो कैसे रिमूव करी जा सकती है? जब हम उसमें खाद डालेंगे मतलब मैन्योरिंग से उसकी डिफिशिएंसी पूरी हो जाएगी। केयर एंड मैनेजमेंट, जब मधुमक्खियों का जो ये पूरा प्रोसेस है उसको कहते हैं एपीकल्चर। देन जो मिल्क यील्डिंग फार्म्स में बीमारी पाई जाती है वो है brucellosis, right. Exotic breed poultry की है वाइट लेग हॉर्न, ये सब हम चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं। हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स में आपके सारे आ जाएंगे, इनमें से कॉटन राबी नहीं है, आपको पता है कॉटन खारिफ क्रॉप है। एंड सिल्वर रेवोल्यूशन वो था जब एग का जो प्रोडक्शन था वो बहुत अच्छा हो गया था, so that was the silver revolution. That's all. हमारा आईसीएसई श्रीजन क्लास एट की जो बायोलॉजी की सीरीज़ है वो आज कंप्लीट हुई है। वन से लेके नाइन तक के सारे पी चैप्टर के वीडियोस आपको class eight Srijan ICSE biology की नेम से जो प्लेलिस्ट होगी उसमें मिल जाएंगे। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, अपने छोटे भाई बहनों के साथ शेयर करिए, सो that उनको बिफोर हैंड सारे Solutions और सारे चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन मिल जाए। Thank you everyone for watching the video and for supporting us so much. Keep supporting, keep watching. Have a great day everyone.